और एक बड़ी खबर आपको पता दे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की दखल के बाद रूस और यूक्रेन के बीच परमाणू युद का खत्रा टाल दिया गया था साथी CNN के रिपोर्ट में इस बात का बहुत बड़ा दावा किया गया एक रिपोर्ट में इदावा किया गया कि रूस और यूक्रेन के बीच 2022 के फरवरी में शुरू हुआ संगर्ष परमाणू युद की तरफ बड़ रहा था लेकिन संगर्ष टालने में दुनिया के सेश्ट नेताओं ने उलेकनिया भूमिका ने भाई यूक्रेन में भारतियों की सुरक्षित स्वदेश वापसी और उनके सुरक्षा के लिए खुद पीयम मोदी ने कमान संभाली थी बैकाउट कोरवे एवां इलेक्षन एपोरे आपनादे शब केरे नहां हवे और अपार बंगलाए पाथी द्वाचेश्टा करवे कि तो आम्रा अपनादे सेल्टा दबो आम्रा अपनादे काउके डिरेंशें ट्यम्पे जेते देवोन ना अफार कार बाति चल बेना गौरी मानुशे टाका माना चल बेना बड़ा हमला किया है सन्देश खाली मामले पर सुबेना अपनादे कारी ने कहा कि ममता बेनरजी महिलाओं का दर्द नहीं समझती दो महिले से ज़ादा हो गया है वो संदेश खाली पर एक शब्द नहीं बोल रही है प्रोई जोन अनुभाब करेंनी उल्टो दिके विकास सिंग शहो छी आत्तर जन के जेल खाटिये छैन उल्णो दिके आमादेर बोंदी दी रेखा पात्रों शहो आमादेर पद्दा दी शहो आमादे जाग्रतो मात्री मंडली तादेर उपोरे फुलिस के दिये तिनमूल कॉंग्रेस ने लोगसभ़ चुनाओ के लिए उम्मेदवारों के नाम का एलान कर दिया है बंगाल की सब ही 42 सीटों पर ममता ने उम्मेदवारों के नाम का एलान कर दिया सबसे बड़ा चेरा पुरु क्रिकेटर यूसुफ पठान का जिसे ममता बैनार जी ने बैरामपूर सीट से उम्मेदवार बनाया है वही नुसरत जहां का टिकेट कट गया है और बीजेपी ने भी कुछ सीटों पर उम्मेदवारों की घोशना कर दी है और अब टीमसी के उम्मेदवारों के नाम भी सामने आ चुके है और इसलिए पिक्चर बिलकुल पश्चे मंगाल में क्लियर हो गई है कि लड़ाई आखिर किसके किसके बीच होती दिखाई दे रही है ये तस्वीर आप देखिए कांधी में शौमिंदु अधिकारी बीजेपी के नेता उत्तमबारी यहाँ पर टीमसी के नेता है जिनके बीच ये मुकाबला होगा उसकी तरह हुगली में लॉक्रिट चटर जी बीजेपी के उमिदौर है तो रचना बनर जी को टीमसी ने मैदान में उतार दिया है और इसके अलावा हावडा पर रथीन चक्रवर्ती बीजेपी के उमिदौर है तो प्रसून बनर जी उन्हें चुनावती देंगे टीमसी के उमिदौर के तौर पर जिनके नाम का एलान हुआ है और बंगाउं में शांतनी ठाकूर बीजेपी के उमिदौर बनाए गए और इसी तरह से स्वामित्र खां बीजेपी के उमिदौर है बिटलूपूर से और सुजाता मंडल खां को टीमसी की ओर से उमिदौर बनाकर चुनावी मैदान में उतारा गया है और तस्वीर अब साफ होती दिखाई दे रहे कि किस तरह की टकर पश्चिम बंगाल में होने जा रहे है टीमसी के लोगसभा सीटों पर उमिदौरों के एलान पर बीजेपी ने निशाना साधा है और बाहरी लोगों को टिकेट देने का आरो बीजेपी ने लगाया है बंगाली को लेके बीजेपी अंटी बेंगाली है यह सब डायलोग बाजी चल रहा था आप जब कैडिदे निकला देखा गाए कि बाहर से लोगों को ट ला रहे है किरती आज आजात कौन सा बंगाली है मुझे पता नहीं यूसुप पटन कौन सा बंगाली है मुझे पता नहीं यूसुप पटन गुजराट से आते हैं मोदी जी भी गुजराट से आते हैं मोदी बोहिरागत है फोरेन एंटिटी है लेकिन यूसुप पटन नहीं है कौन सा रूल है कोई बंगाली नहीं मिला आपको बंगाली मुसल्मान में क्याँ जितने की लड़ने की ताकत नहीं है क्या आप गुज्राटी मुसल्मान को ला रही है यह फे यह तो चाहित है। मैं सही है कि हमारे और से भी कुछ बयान आये हैं, जो कुछ हमको परिशानी हुई है उन बयानों से, पर खुले मन से, बड़े दिल से इन बाच्चित हमें करने चाहिए, तो हमारे दिरूबाज है हमेशा खुला है, हम कहते हैं, केकर आ रहे हैं कि इंडिया जन बंदन को मजब पूद करना हमारा कर्टब यह है, हमारा फर्ज है, हमारी प्रादमिकता है, पर वो भी ममता बैनर जी कह दे रही थी, ममता जी ने यही कहा है, पर उनने कहा है कि वो पीजेपीप को बहराना चाहती हूँ, पर मैं समझता हूँ, अगर हम एक साथ लड़ते तो अच्छा होता ममता बनर जी ने अपनी पार्टी टीमसी से क्रिकेटर यूसूफ पठान को लोगसभा का उम्मीदवार बनाया तो इस पर कॉंग्रेस ने ताधिर रंजन चौधी ने ममता बनर जी पर निशाना साधा है उन्होंने कहा कि यूसूफ पठान का सम्मान करना ही था तो उन्हें राजसभा का टिकेट देना चाहिए था या फिर गडबंदन से गुजरात में यूसूफ के लिए एक सीट मांग लेनी सी तो पठान को अगर सम्मानित किये जाते सही डंग से कुछ दिन पहले बंगाल में राजसभा की चुना हुई थी बाहर के लोगों को राजसभा की एमपी बनाये गए अगर यूसूफ पठान को सम्मानित करना चाहिए था उनको कुछ पद देकर नवाजा किया जाए यह अगर सोच रही हुती तो यूसूफ पठान को बंगाल के टीमसी पार्टी राजसभा की मेंबर बनाके उनको एमपी पद दिलवा दी यह तो यूसूफ पठान की बारे में मम्ता बेहन जी कि अगर कोई अच्छा सोच होती तो कम सकम गुजराट ने गटबंदन से एक सीट की बांग कर लेती कि मेरा एक ही उमिदबार खारा होगी गुजराट से उनके नाम है यूसूफ पठान लेकिन हिया उनकी इसलिए भेजा गय है कि आम लोगों में धुबी करन हो बीजेपी को मदद मिले और कॉंगरेस पाटी हारे डीमसी के लिस्ट आने पर बीजेपी ने भी ममता बैनर जी पर हमला बोला है बीजेपी के अमित मालवी ने ट्वीट करते हुए लिखा है 42 सीटों में से 7 सीटों पर यानि कि ममता के 17 फिस्दी उमिद